नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव। आज इस बुलेटिन में बात होगी गुजरात में अमित शाह के धमकी भरे बयान की, गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी के घोषणा पत्र की। जानेंगे bharat jodo yatra में कैसा रहा आज का दिन, किसान आंदोलन के दो साल पूरे होने पर क्या है किसानों का ऐलान। बात करेंगे आजम खान की चुनौती की, बंगाल में बदलते सियासी समीकरण की और बुलेटिन के आखिर में बात होगी पांच सौ हजार के नोट को लेकर कोर्ट की टिप्पणी की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। कर्नाटक में गरमाया मतदाता सूची में धांधली का मामला, विपक्ष के नेता पूर्व सीएम सिद्धारमैया का बीजेपी पर निशाना, कहा मामले में सीएम बसवराज ही अहम कड़ी। bharat jodo yatra में खुली एमपी की सड़कों की पोल, चलते हुए सड़क पर गिरे कांग्रेस सांसद दिग्विजय सिंह, जयराम रमेश बोले खराब सड़कों के चलते हो रही है मुश्किल। तीसरे दिन भी दिल्ली एम्स का सर्वर रहा बंद, अस्पताल में इंटरनेट सेवा नहीं हुई शुरू, मामले की जांच में शामिल हुई एनआईए। सत्येंद्र जैन को राउज एवेन्यू कोर्ट से नहीं मिली राहत, जेल में स्पेशल खाने के लिए लगाई थी याचिका। तो ये थी सुर्खियां और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए चुनावी बिसात बिछ चुकी है। सभी दल इस चुनावी रण में कूद चुके हैं और अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। राज्य में मुकाबला कड़ा है, जिससे बीजेपी डरी हुई है और एक बार फिर धार्मिक ध्रुवीकरण का सहारा लेकर राज्य की सत्ता में बरकरार रहने की कोशिश कर रही है। और इस बात के संकेत दिए अमित शाह के बयान ने। तो क्या बोल गए अमित शाह, देखिए रिपोर्ट। गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की रणनीति से इस बार बीजेपी मुश्किल में दिख रही है। पीएम मोदी इस मुश्किल का जिक्र अपनी रैलियों में कर चुके हैं। कांग्रेस ने रणनीति बदली है, लेकिन लक्ष्य नहीं। पहले कांग्रेस राज्य की समस्याओं के साथ ही पीएम मोदी को भी सीधे निशाने पर ले लेती थी। पीएम मोदी पर कांग्रेस खुलकर निशाना साधती थी, जिसके चलते पार्टी के कुछ नेता ऐसा कुछ कह जाते थे जिसे बीजेपी मुद्दा बना लेती थी। लेकिन इस बार कांग्रेस जनता से जुड़ते हुए प्रचार कर रही है। नारेबाजी से पार्टी दूर दिख रही है। rahul gandhi की गुजरात में दो रैलियां हुई, उसमें भी उन्होंने तीखी बयानबाजी नहीं की, सिर्फ जनता की समस्याओं को बताया जो मोदी सरकार की नीतियों के चलते बढ़ी हैं। दूसरी ओर बीजेपी को जब कोई मौका नहीं मिला तो अब एक बार फिर से उसने सांप्रदायिक कार्ड खेला है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भरूच की रैली में इसे लेकर जो बयान दिया है उससे विवाद पैदा हो गया है। शाह ने कहा, मैं भरूच जिले में हूं, मैंने यहां बहुत अशांति देखी है। 2002 में इन्होंने गड़बड़ी करने की हिम्मत की थी, इनको ऐसा पाठ पढ़ाया, चुन चुन कर सीधा किया, जेल में डाला तो उसके बाद से 22 साल हो गए, कहीं कर्फ्यू नहीं लगाना पड़ा। गुजरात में जब कांग्रेस का शासन था तो यहाँ इज्जू शेख, पीरजादा और लतीफ जैसे दादा हुआ करते थे, लेकिन आज गुजरात के गांव में अगर कोई एक दादा है तो वो हैं हनुमान दादा, बाकी कोई नहीं।
अमित शाह ने 2002 के गोधरा मामले का सीधा जिक्र भले ही नहीं किया, लेकिन उन्होंने संकेतों में बता दिया कि गोधरा के बाद क्या हुआ उसे याद रखा जाए। शाह के बयान पर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि मैं अमित शाह से पूछना चाहता हूं कि उन्होंने 2002 में जो सबक सिखाया था वो ये था कि बिल्किस मामले के दोषियों को आप मुक्त कर देंगे, आप बिल्किस की तीन साल की बेटी एहसान जाफरी की जान लेने वालों को छोड़ देंगे। आपके कौन से सबक हैं, क्या हम याद रखेंगे? याद रखिए, सत्ता की कुर्सी सबसे छीनी जाती है। सत्ता के नशे में गृह मंत्री कह रहे हैं कि उन्होंने सबक सिखाया है। गुजरात में बीजेपी को सिर्फ हनुमान दादा का सहारा है। ये बयान बता रहे हैं कि राज्य में बीजेपी एक बार फिर धर्म की राजनीति कर रही है और यही बात पार्टी के घोषणा पत्र में भी देखने को मिली, जो आज बीजेपी ने गुजरात की जनता के लिए जारी किया। तो राज्य की जनता को साधने के लिए बीजेपी ने किए कौन से वादे, देखिए रिपोर्ट में। गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए एक और पाँच दिसंबर को मतदान होना है। ऐसे में अब सभी दलों की धड़कनें बढ़ी हुई हैं। हर कोई अपनी अपनी जीत का दावा कर रहा है, लेकिन सत्ताधारी बीजेपी के लिए ये चुनाव बड़ी चुनौती बना हुआ है। ऐसे में पार्टी अब जनता को लुभाने की कोशिश कर रही है और एक बार फिर बड़े बड़े वादे कर रही है। आज पार्टी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया, जिसमें कई बड़े वादे किए, लेकिन इस घोषणा पत्र ने बीजेपी के कांग्रेस से डर को भी जाहिर कर दिया। अपने घोषणा पत्र में बीजेपी ने दोबारा सरकार बनने पर राज्य में समान नागरिक संहिता यानी यूसीसी को लागू करने का वादा किया। इसके साथ ही बीजेपी ने रोजगार देने जैसे तमाम वादे किए, लेकिन अपने घोषणा पत्र में यूसीसी का जिक्र कर बीजेपी ने एक बार फिर राज्य में धार्मिक ध्रुवीकरण की कोशिश की है। इससे साफ है कि पार्टी ने जनता की नाराजगी को दबाने के लिए एक बार फिर धार्मिक कार्ड खेलकर इस नाराजगी को दबाने की कोशिश की। इसके अलावा इस बार बीजेपी को कांग्रेस से खासा डर लग रहा है। ये डर अब तक उसके बयानों में तो नजर आ ही रहा था, लेकिन अब उसके घोषणा पत्र में भी नजर आ गया। दरअसल पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में पांच वर्षों में गुजरात के युवाओं को 20 लाख रोजगार देने का वादा किया है, जबकि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में 10 लाख रोजगार देने का वादा किया है। यानी पार्टी ने कांग्रेस से दोगुना रोजगार देने का वादा किया। इसके अलावा छात्राओं को मुफ्त में इलेक्ट्रिक स्कूटी देने, महिलाओं को एक लाख नौकरियां अलग से देने का वादा भी किया है। सत्ताधारी बीजेपी ने यूसीसी लागू करने का वादा कर एक बार फिर धार्मिक कार्ड चल दिया है। यानी साफ है कि पार्टी काम के नाम पर नहीं, धर्म के नाम पर चुनाव लड़ रही है। कांग्रेस अक्सर ये आरोप लगाती है कि बीजेपी सांप्रदायिक विभाजन को बढ़ावा दे रही है, तो कांग्रेस देश को जोड़ रही है। और इसी संकल्प के साथ bharat jodo yatra निकाली जा रही है, जिसके 80 दिन पूरे हो चुके हैं। तो आज इस यात्रा में क्या रहा खास, देखेंगे रिपोर्ट। कांग्रेस की bharat jodo yatra इन दिनों मध्य प्रदेश में है और आज इस राज्य में यात्रा का चौथा दिन था। सबसे खास बात यह है कि इस राज्य में भी पार्टी को उतना ही प्यार और सम्मान मिल रहा है जितना बाकी राज्यों में मिला था, जो कांग्रेस के लिए एक शुभ संकेत है, क्योंकि इसका फायदा पार्टी को आने वाले समय में मिलना तय माना जा रहा है। वहीं यात्रा को मिल रहे समर्थन से यात्रियों का उत्साह भी बढ़ गया है। वहीं आज यात्रा सुबह छह बजे मोरटक्का से शुरू हुई। यात्रा में हर दिन की तरह भारी संख्या में लोग शामिल हुए और राहुल रास्ते में कई जगह लोगों से भी मिले।
rahul gandhi को देखने के लिए भारी भीड़ जमा हो गई, जिसे नियंत्रित करने के लिए पुलिस को मशक्कत तक करनी पड़ी। इसके अलावा बड़वाह में आगे बढ़ने पर rahul gandhi ने रुककर कचरा बीनने वाली महिला से बातचीत की, उसकी समस्या सुनी और समस्या दूर करने का आश्वासन भी दिया। इसके अलावा आज rahul gandhi ने मध्य प्रदेश में एमएसएमई मालिकों और हैंडलूम श्रमिकों के साथ बातचीत की। इस मुलाकात की तस्वीरें कांग्रेस ने अपने ट्विटर हैंडल पर साझा करते हुए लिखा, श्री rahul gandhi मध्य प्रदेश में एमएसएमई मालिकों और हैंडलूम श्रमिकों के साथ बातचीत कर रहे हैं। bharat jodo yatra जीएसटी लगाने और बीजेपी की खराब नीतियों से बिखर गए छोटे व्यवसायों की चिंता को आवाज दे रही है। वहीं आज rahul gandhi ने अंबेडकर स्मारक पर दर्शन किए। साथ ही दर्शन करने के बाद उन्होंने जनता को संबोधित भी किया। वहीं बता दें कि यात्रा कल यानी रविवार को इंदौर में प्रवेश करेगी। rahul gandhi ने जनता को संबोधित किया और एक बार फिर बीजेपी पर जमकर हमला बोला। कांग्रेस तो अक्सर केंद्र सरकार पर नफरत की राजनीति और डर का माहौल पैदा करने का आरोप लगाती है। इसके साथ ही सरकार को मित्रों की सरकार भी कहती है। अब सिर्फ विपक्ष ही नहीं, आम जनता और खासकर किसानों का गुस्सा भी सरकार के खिलाफ फूट पड़ा है और किसान आंदोलन के दो साल पूरे होने पर किसानों ने बड़ा ऐलान किया है। आज से दो साल पहले राजधानी दिल्ली के बॉर्डर उस बड़े आंदोलन का गवाह बने थे जिसे कोई भुला नहीं सकता। सिंघू से लेकर टिकरी और गाजीपुर तक केवल अन्नदाताओं का हुजूम था। किसानों की हुंकार थी, धरती पुत्रों की ललकार थी, नारों का शोर था, तीन कृषि कानूनों का विरोध था। हर तरफ एक ही नारा था, कानूनों को वापस लो सरकार, किसान नहीं मानेंगे हार। उनके इसी जोश ने मोदी सरकार को झुकने को मजबूर कर दिया, लेकिन अब भी अन्नदाताओं की कई मांगें पूरी नहीं हुई। इसलिए आंदोलन के दो साल पूरे होने के मौके पर किसान संघ देश भर में राजभवनों तक मार्च निकाल रहे हैं। किसान नेताओं ने आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार का अपने वादों को पूरा करने का कोई इरादा नहीं है और एक बड़े आंदोलन की जरूरत है। किसान नेताओं का दावा है कि सरकार ने उन्हें लिखित में आश्वासन दिया था कि वो चर्चा करके फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य के लिए एक कानून लाएगी, लेकिन अब तक कुछ नहीं किया गया। संयुक्त किसान मोर्चा के नेता हन्नान मोल्ला ने कहा कि सरकार ने साबित कर दिया है कि वो धोखेबाज है, जिसने देश के किसानों को धोखा दिया है। वो कॉरपोरेट की रक्षा कर रहे हैं, हमारी मांगों को पूरा करने का उनका कोई इरादा नहीं है। इन आरोपों के साथ ही किसानों ने अब एक बार फिर सरकार को घेरने की तैयारी कर ली है। कृषि किसान संघों के संगठन एसकेएम ने आंदोलन की आगे की रणनीति तय करने के लिए आठ दिसंबर को एक बैठक बुलाई है। ये मीटिंग मोदी सरकार की मुश्किल को फिर से बढ़ा सकती है, क्योंकि चुनावी मौसम है। ऐसे में किसानों की हुंकार से बीजेपी की सरकार भी हिल सकती है। किसानों ने अब एक बार फिर सरकार को घेरने की तैयारी कर ली है और सरकार को खुली चुनौती दी है। अब सरकार पर किसानों की चुनौती का असर होगा या नहीं, ये तो आने वाला समय बताएगा। वैसे चुनौती तो आजम खान ने भी बीजेपी को दी है, वो भी लोकसभा उपचुनाव के चुनाव प्रचार के दौरान। तो क्या बोल गए सपा नेता और क्या है उनका दावा, आइए देखते हैं। यूपी की रामपुर सीट पर विधानसभा का उपचुनाव हो रहा है। एक महीने पहले आजम खान को हेट स्पीच मामले में सजा सुनाई गई थी।
कोर्ट के फैसले के दूसरे ही दिन विधानसभा अध्यक्ष ने उनकी सदस्यता रद्द करने का फैसला सुना दिया और सप्ताह भर में ही चुनाव आयोग ने रामपुर सीट पर उपचुनाव का ऐलान भी कर दिया। पांच दिसंबर को वोटिंग होनी है। आजम के गढ़ को तोड़ने के लिए बीजेपी ने उनके विरोधी आकाश सक्सेना पर दाव लगाया है, तो सपा के टिकट पर आजम के करीबी असीम रजा चुनाव लड़ रहे हैं। आजम ने दावा किया है कि अगर चुनाव ईमानदारी से हुए तो सपा को जीतने से कोई नहीं रोक पाएगा। हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि हमारे लोगों को प्रशासन वोट डालने दे। आजम ने कहा कि जिस तरह से लोकसभा उपचुनाव के समय डर का माहौल रामपुर में बनाया गया, वैसा माहौल विधानसभा उपचुनाव में नहीं होना चाहिए। किसी को भी वोट डालने से नहीं रोका जाना चाहिए। जो लोग बीजेपी को वोट देना चाहते हैं वो बिना किसी दबाव के बीजेपी को वोट दें। जो सपा को वोट देना चाहते हैं उन पर भी दबाव नहीं होना चाहिए। आजम ने कहा कि बीजेपी ने सपा के कुछ कार्यकर्ताओं को अपने पाले में मिलाया है, इससे हम घबराए नहीं हैं और शांत भी नहीं बैठे हैं। हम बीजेपी के नहले का जवाब दहले से नहीं बीसवां मार कर देंगे। ऐसा जवाब देंगे कि बीजेपी के लोग भौचक्के रह जाएंगे। आजम ने कहा कि वो सपा से कभी नाराज नहीं थे और ना ही अखिलेश यादव से। अखिलेश यादव जल्द ही रामपुर में चुनाव प्रचार के लिए आएंगे। उनके प्रचार का कार्यक्रम तैयार हो रहा है। बीजेपी में शामिल हुए फसाहत शानून पर तंज कसते हुए आजम ने कहा कि अब अब्दुल तो दरी बिछाएगा नहीं। बीजेपी के कार्यालय पर दरी तो बिछनी है, फिर दरी कौन बिछाएगा? क्या अंगद दरी बिछाएगा? अगर अंगद दरी बिछाएगा तो समझिए बीजेपी गई। आजम खान का दावा है कि उपचुनाव में जीत तो समाजवादी पार्टी की ही होगी। चुनावों के चलते इस समय उत्तर प्रदेश की सियासत गरमाई हुई है। वैसे सियासत तो इस समय पश्चिम बंगाल की भी गरमाई है, लेकिन इस राज्य की सियासत गरमाने का कारण चुनाव नहीं है, बल्कि mamata banerjee का वो निमंत्रण है जो उन्होंने बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी को भेजा है। अब इस मुलाकात पर सियासत हो रही है। बीजेपी नेताओं पर बंगाल की चीफ mamata banerjee की उदारता बढ़ती दिख रही है। बीजेपी कार्यकर्ताओं को निशाना बनाए जाने की घटनाएं बंगाल में कम हो गई हैं। बीजेपी की जगह अब कांग्रेस और वाम दलों के कार्यकर्ता निशाने पर आ गए हैं। इस बीच mamata banerjee और विधानसभा में विपक्ष के नेता बीजेपी विधायक शुभेंदु अधिकारी की मुलाकात ने राजनीतिक पारा चढ़ा दिया है। शुभेंदु ने कहा कि एक शिष्टाचार मुलाकात थी। दूसरी तरफ ममता ने इस मुलाकात के बाद कहा कि हम राजनीतिक प्रतिद्वंदी हैं तो क्या हुआ, दोनों पक्षों में हमेशा परस्पर सम्मान होना चाहिए। हर किसी को सम्मान मिलना चाहिए, चाहे वो हमारा विरोधी ही क्यों ना हो। शुभेंदु को तो मैं अपना भाई मानती थी। mamata banerjee ने शुभेंदु को तो अपना भाई बताया, लेकिन बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल कर देश चला रही है। देश में अभी राजनीतिक असहिष्णुता का युग है। संविधान के मुताबिक लोगों से धर्म, समुदाय या जाति और ध्रुवीकरण के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए, लेकिन हम लोगों के अधिकारों को छीनते दिख रहे हैं। ममता भले ही केंद्र पर निशाना साध रही हों, लेकिन ममता और बीजेपी नेता की इस मुलाकात के बाद कांग्रेस मुख्यमंत्री को घेरने में जुटी हुई है। कांग्रेस नेता कमरुज्जमान चौधरी ने दावा किया कि 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए दीदी मोदी पैचअप की प्रक्रिया चल रही है। केंद्र ने प्रधानमंत्री ग्राम आवास योजना के लिए धन जारी किया और ममता 5 दिसंबर को पीएम मोदी से मिलने वाली हैं। सीएम ने शुभेंदु अधिकारी से मुलाकात की है। ये सभी इस तथ्य की ओर इशारा करते हैं कि दीदी मोदी पैचअप की प्रक्रिया चल रही है। माकपा नेता सुजन चक्रवर्ती ने दावा किया कि अब ये साफ हो गया है कि तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी के बीच सहमति बन गई है। वाम दलों की लड़ाई आरएसएस बीजेपी के साथ टीएमसी से भी है। और बुलेटिन के आखिर में बात होगी पांच सौ हजार के नोट को लेकर कोर्ट की टिप्पणी की। 8 नवंबर 2016 की रात 8 बजे पीएम मोदी ने देश के नाम जो संबोधन दिया, उसने जनता को अपने पैसों के लिए मजबूर कर दिया, क्योंकि वो ऐलान था नोटबंदी का। इस फैसले की वजह से लोग दिन रात लाइनों में लगे रहे। बावजूद इसके कई लोगों के पैसे बर्बाद हो गए। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे संकेत दिए हैं जिससे 500 और 1000 रुपए के पुराने नोट बदले जा सकते हैं। क्या पुराने 500 और 1000 रुपए के नोटों को बदलने का मौका फिर से मिल सकता है? ये सवाल नोटबंदी के 6 साल बाद भी जनता के जहन में उठता है, लेकिन जवाब में केवल निराशा हाथ लगती है। मगर अब सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई से लोगों के मन में उम्मीद जागी है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने नोटबंदी को चुनौती देने वाली याचिकाओं की सुनवाई के दौरान एक बयान दिया है। कोर्ट ने कहा कि आरबीआई को उन व्यक्तियों द्वारा किए गए वास्तविक आवेदनों पर विचार करना चाहिए जो पुराने करेंसी नोटों को बदलवाने की समय सीमा से चूक गए हैं। पांच जजों justice S Abdul Nazeer, V R Gavai, A S Bopanna, V Ramasubramanian और बी वी नागरत्ना की बेंच 500 और 1000 रुपए के नोटों की वैधता पर विचार कर रही हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमणी ने कहा कि नोटों को बदलने की तारीखों का विस्तार नहीं किया जा सकता, लेकिन रिजर्व बैंक आवेदकों के आवश्यक शर्तों को पूरा करने के लिए केंद्रीय बैंक की संतुष्टि वाले कुछ व्यक्तिगत मामलों पर विचार करेगा। वहीं सुनवाई के दौरान अटॉर्नी जनरल ने नोटबंदी के फैसले का बचाव किया। उन्होंने कहा कि नोटबंदी को जाली नोटों की समस्या, कालाधन और आतंकवाद की समस्या को रोकने के लिए लागू किया गया था। सरकार का कहना है कि नोटबंदी को रिजर्व बैंक कानून 1934 के नियमों के तहत लागू किया गया था और ये लोगों के भले के लिए था। अब सरकार तो हर बार इस फैसले का बचाव करती है, लेकिन जनता बेहाल हो रही है। अब देखना होगा कि क्या वाकई पुराने 500 और 1000 रुपए के नोटों को बदला जाएगा या नहीं। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।